कुड़ियों, सूट पर अगर ऐसे चुन्नी डालती हो तो ये पुराना तरीका है। अरे छड्डू जी, इन पुराने तरीके को आज मैं आपके लिए सर पे दुपट्टा करने के पांच तरीके लेके आई हूँ। नमस्कार, मैं हूँ आपकी श्रुति और creativeshrutistyle में आपका स्वागत है। स्टाइल नंबर वन से शुरू करते हुए सबसे पहले हम यहाँ पे हम प्लेट्स को बनाना शुरू करेंगे। बहुत छोटी-छोटी प्लेट्स को बना लेना है और बनाकर अच्छे से उसको नीचे तक सेट करना है। ज़्यादा नहीं, लगभग हमें दो फुट के करीब इसको सेट कर लेना है। और सेट करने के बाद में अपने लेफ्ट हैंड वाले शोल्डर पर इसको रखते हुए एक पिन लेंगे और पिन से यहाँ पे इसको सिक्योर कर देंगे। उसके बाद में हम नीचे की साइड में पकड़ेंगे और बॉर्डर को पकड़ते हुए अपने दूसरे वाले शोल्डर पर रखेंगे, लेकिन इसमें यहाँ पे हमें प्लेट्स नहीं बनानी है, इसको हमें सिंगल बॉर्डर ही अपने शोल्डर पर एक पिन से सिक्योर कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे एक साइड में यहाँ पे हमारा प्लेट्स वाला एरिया होगा और दूसरी साइड में ये खुला रहेगा, तो ये हाथ पे पड़ा हुआ अच्छा भी लगेगा। उसके बाद में जो हमारा ओपन वाला पल्ला था इसको हम अपने सर पे रखेंगे और आगे लाकर अपने सर पर अच्छे से सेट करते हुए लेफ्ट हैंड वाले शोल्डर पर उसी पिन से इसको सिक्योर करके जो हमारा बाद का बचा पल्ला था उसको हम पीछे की साइड में डाल देंगे। तो ये हमारा पल्ला स्टाइल तैयार है। चलिए चलते हैं सेकंड स्टाइल की तरफ। इसके लिए यहाँ पे हम पल्ले के एक कॉर्नर को पकड़ेंगे और इसको ट्रायंगल शेप में बना लेंगे। बनाने के बाद में जो हमारा कॉर्नर वाला एरिया था वहाँ से हम थोड़ा-थोड़ा करके इसको इकट्ठा करना शुरू करेंगे। यहाँ पे हमें प्लेट्स नहीं बनानी है। इकट्ठा करने के बाद में दोनों बॉर्डर को मर्ज करें और अपने शोल्डर पर राइट हैंड साइड की तरफ रखते हुए एक पिन से इसको सिक्योर कर दें। पीछे की साइड में जाएंगे और ऊपर वाले बॉर्डर को पकड़ते हुए हम इसके कॉर्नर को पकड़ लेंगे। कॉर्नर को पकड़ते हुए पीछे से घुमाएंगे और आगे लेफ्ट हैंड वाले शोल्डर की तरफ लाकर इसको पिन से सिक्योर कर देंगे और दोनों के बॉर्डर को मिलाएंगे तो ये हमारा कोटी स्टाइल तैयार हो जाएगा। अगर आपका प्लेन सूट है या फिर आपका एम्ब्रॉयडरी वाला सूट है जिसका हैवी दुपट्टा है तो इस उस तरीके के में ये dupatta style बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। इसके हम दोनों बॉर्डर को मिलाएंगे और दोबारा उसी पिन से हम सिक्योर कर देंगे। यहाँ पे हमें आगे की साइड में थोड़ा टाइट रखना है और जो पीछे बाकी बचा हिस्सा था इसको हम अपने सर पर सेट करेंगे। सेट करते हुए यहाँ पे देखिए कितना सुंदर लग रहा है। देखने में ये लगेगा कि आपने साड़ी कैरी की है, पर नहीं, ये आपका dupatta style है। और यहाँ पे हम एक टिक टैक पिन लेंगे और उसमें हम अपनी चुन्नी को दबा देंगे, तो इससे ये हमारी चुन्नी बार-बार सर से नहीं निकलेगी। तो लीजिए, ये हमारी सेकंड स्टाइल तैयार है। और आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बढ़ते हैं अपने थर्ड स्टाइल की तरफ। इसके लिए हम अपनी चुन्नी के दोनों कॉर्नर को पकड़ेंगे और पीछे ले जाकर इसके दोनों कॉर्नर को आगे लाकर नेक के पीछे से एक पिन से इसको सिक्योर कर देंगे।
सिक्योर करने के बाद में दोनों बॉर्डर को आगे की तरफ सेट करेंगे। ये हमारे देखिए आगे हमारे जो दोनों बॉर्डर पड़े हुए हैं, बाकी बचे पीछे वाले हिस्से को अपने सर पर लेकर आएंगे। दोनों साइड बराबर करते हुए सर पर एडजस्ट करेंगे। एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे हम एक सेफ्टी पिन लेंगे। सेफ्टी पिन को हम बॉर्डर में अंदर की साइड से फंसाएंगे और जो हमारी टिक टैक पिन ऑलरेडी बालों में लगी हुई थी उसी में हम इसको लगा देंगे, जिससे हमारा दुपट्टा भी सेफ रहेगा और पिन भी बालों में नहीं चुभेगी। उसके बाद में जो हमारा दुपट्टे का नीचे वाला बॉर्डर था इसको हम पीछे की साइड में अंदर से ऊपर की साइड में उठाएंगे और जो हमने पहले ही नेक में पिन से दोनों कॉर्नर को अटैच किया था उसी कॉर्नर में हम इस बॉर्डर को भी फंसा देंगे। इस तरीके से ये हमारा डिफरेंट dupatta style रेडी हो जाएगा। I hope आपको ये dupatta style पसंद आए होंगे अब तक के। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बताएं और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं अपने फोर्थ स्टाइल की तरफ। फोर्थ स्टाइल के लिए यहाँ पे हम कॉर्नर को पकड़ते हुए प्लेट्स को बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हमने छोटी-छोटी प्लेट्स बना ली हैं। उसके बाद में हम ऊपर की साइड से इसको सेट करना शुरू करेंगे। आप चाहें तो जितना आपको शोल्डर पर रखना है उतनी बराबर तरीके से सेट कर लें। यहाँ पे मैंने थोड़ा-थोड़ा करके सेट किया है, जिससे हमारी प्लेट्स थी वो हमारे वैसी की वैसी ही रहेंगी। उसके बाद में हम अपने राइट हैंड वाले शोल्डर पर रखेंगे और इसको एक पिन से सिक्योर कर लेंगे। उस, उसके बाद में हम चुन्नी के दूसरे वाले कॉर्नर पर जाकर इसको भी प्लेट्स में कन्वर्ट करेंगे। कन्वर्ट करने के बाद में हमें उतना ही सेट करना है जितना हमने लेफ्ट हैंड साइड में इसको रखा था। बराबर प्लेट्स को बनाने के बाद में अपने शोल्डर पर रखेंगे और इसको दोनों साइड में नाप लेंगे। एक छोटा एक बड़ा ऐसा नहीं होना चाहिए, आपके दोनों साइड बराबर होने चाहिए। बराबर करने के बाद में हम लेफ्ट हैंड वाले शोल्डर पर रखते हुए लेंगे और पिन से इसको सिक्योर कर देंगे। उसके बाद हमें चाहिए यहाँ पे एक सिंपल में बेल्ट, और यहाँ पे दोनों दुपट्टे की साइड को हम रखेंगे और बराबर करते हुए यहाँ पे बेल्ट को लगा लेंगे और नीचे की साइड में दुपट्टे को खींच के टाइट कर लें, जिससे ऊपर थोड़ा सा उठा हुआ ना रहे। पीछे साइड में जाएंगे और पल्ले के बॉर्डर को उठाते हुए अपने सर पर सेट करेंगे। ये तो ये लीजिए, यहाँ पे हमें कोई भी पिन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। यहाँ पे ये हमारा दुपट्टा ऐसे ही सर पर अच्छे से बना रहेगा। चलिए चलते हैं स्टाइल नंबर फिफ्थ की तरफ। इसके लिए हमें दोनों शोल्डर पर वैसे ही पिन लगा रहने देना है और जो हमारा लेफ्ट हैंड वाला शोल्डर पे दुपट्टा था उसका एक कॉर्नर उठाएंगे और राइट हैंड वाले शोल्डर पे एक पिन से इसको सिक्योर कर देंगे।
सेट करने के बाद में अगर आप चाहें तो दूसरे वाले कॉर्नर को भी उठा के आप लेफ़्ट हैंड वाले शोल्डर की तरफ रख सकते हैं, पर मुझे ऐसे ही अच्छा लगा इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ऐसे ही छोड़ दिया। बाद में आप अपने पीछे वाले बॉर्डर को उठा के अपने सर पर रखें और जो हमारा लेफ़्ट हैंड वाला शोल्डर था इसकी साइड में आप टाइट करें और राइट हैंड वाले साइड की तरफ इसको लूज़ छोड़ दें और एक टिक टैक पिन से इसको वहीं के वहीं फंसा दें, या आप पिन से भी इसको सिक्योर कर सकते हैं। तो लीजिए, ये आज की स्टाइल थी। I hope आपको आज के स्टाइल पसंद आए होंगे, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।